सो, दोस्तों आज के इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए लेकर आ चुका हूं अढ़ाई से तीन Lakh के बजट का Ahuja का चार टॉप और दो डुअल बेस का एक हेवी सेटअप, जिसे आप लोग लेकर महीने का 50 से 60 हजार रुपया इजीली अर्न कर पाएंगे। जो भी भाई लोग एक डीजे बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं और डीजे बिजनेस से अच्छा खासा महीने का पैसा कमाना चाहते हैं तो फिर भी सर आप लोगों के लिए ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सर इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए Ahuja का कंप्लीट चार टॉप और दो डुअल बेस का सेटअप रेडी कर दिया हूँ। कौन सा एम्पलीफायर रहेगा, कौन सा टॉप रहेगा, सारा कुछ जानकारी इस वीडियो में मिलेगा। और सर इस वाले सेटअप को लेते हैं तो कैसे कनेक्शन कैसे ऑपरेट करेंगे ये भी आप लोगों को इसी वीडियो में मालूम चलेगा। टॉप का प्राइस, एम्पलीफायर का प्राइस, हर एक जानकारी आप लोगों को इस वीडियो में मिलेगा। तो इस वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है, आप लोग इस वाले वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। जो भी भाई लोग एक साउंड सिस्टम का बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हैं, उससे पैसा कमाना चाहते हैं, तो उन लोगों के लिए ये वीडियो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है। और सर ये सेटअप जो लाया हूँ Ahuja का कंप्लीट सेटअप है, जो कि काफी ज्यादा हैवी और धांसू सेटअप है, जहां पर भी बजेगा छाती हिला देगा। तो इस वाले वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा। नमस्कार दोस्तों, मैं पुष्पेंद्र कुमार, स्वागत है हमारे YouTube channel PS DJ vlog number one में। अगर आप लोग चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे भी क्लिक कर लीजिएगा, ताकि ऐसे ही वीडियो जब भी मैं अपलोड करूँ आप लोग पास नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। चलिए फ्रेंड, आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। सो दोस्तों, डीजे बिजनेस स्टार्ट करने के लिए आप लोगों के पास अढ़ाई से तीन Lakh के बीच का मैक्सिमम बजट होना चाहिए, ताकि आप लोग एक अच्छे ब्रांड का सेटअप ले पाए और पब्लिक के बीच में बजाए तो पब्लिक आप लोगों का सेटअप काफ़ी ज़्यादा पसंद करे, जिससे आप लोगों का बुकिंग भी काफ़ी ज़्यादा मिले और सर आप लोगों का सेटअप भी लॉन्ग टाइम तक चले। तो सर आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों के लिए Ahuja का सेटअप कंप्लीट ला दिया हूँ, चार टॉप और दो डुअल बेस का। तो सर इस टाइप के सेटअप को बनाने के लिए सबसे पहले हम बात करेंगे टॉप और बेस के ऊपर कि हमें कौन सा मॉडल का टॉप लेना चाहिए, कितने वाटेज का लेना चाहिए, कितने वाटेज का बेस लेना चाहिए, ताकि हमारा जो सेटअप है काफ़ी दूर तक साउंड निकाल कर दे सके और काफ़ी ज़्यादा अच्छा पंच वाइब्रेशन भी निकाल कर दे सके। तो गाइस सर इस वाले सेटअप में जो मैं टॉप यूज किया हूँ Ahuja का, वह है Ahuja का पीए स्पीकर सिस्टम, जिसका मॉडल नंबर एस पी एक्स बारह दस देखने को मिल जाएगा, जो कि Ahuja का काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर मॉडल का ये वाला टॉप है, जो कि सर काफ़ी सारे साउंड सिस्टम वाले भाई लोग इस वाले टॉप को लेते हैं। इसका जो पावर है आप लोगों को एक हज़ार वाटेज आरएमएस पावर में देखने को मिल जाएगा और दो हज़ार वाटेज इसका प्रोग्रामिंग पावर होता है, जो कि सर काफ़ी ज़्यादा ज़बरदस्त बजेगा। इस टाइप के टॉप आप लोग डीजे प्रोग्राम में भी यूज़ कर सकते हैं, साथ ही सर आप लोग इसे लाइव प्रोग्राम में भी यूज़ करेंगे, कहीं पे भी कोई दिक्कत होने वाला नहीं है। इसका जो फ्रिक्वेंसी रिस्पॉन्स है आप लोगों को पैंतीस से बीस हज़ार हर्ट्ज तक देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी अच्छा क्वालिटी का साउंड मिलने वाला है। साथ ही सर इसके अंदर आप लोगों को स्पीकर पंद्रह इंची के दो देखने को मिल जाएगा, जिसका वॉइस कॉइल चार इंची में आप लोगों को देखने को मिल जाएगा। इसका जो एस पी एल है एक सौ तीन डेसिबल देखने को मिलेगा।
साथ ही सर इसका जो इम्पिडेंस है फोरम पे काम करेगा, क्योंकि इसके अंदर पंद्रह इंची के दो स्पीकर है एट एट ओम इम्पिडेंस के। वही सर इस वाले टॉप का जो वेट है आप लोगों को उनहत्तर के जी आठ सौ ग्राम देखने को मिलेगा, यानी मैक्सिमम आप लोग इसे सत्तर के जी तक मान के चल सकते हैं। बात करेंगे इसके प्राइस के बारे में तो सर इसका जो प्राइस है मार्केट में आप लोगों को अड़तीस हज़ार से चालीस हज़ार के बीच में देखने को मिल जाएगा, जो कि केवल ये एक टॉप का मैं प्राइस बता रहा हूँ। तो अगर आप लोग इस टाइप के चार टॉप लेते हैं तो आप लोग प्राइस कैलकुलेट करते चलिएगा। अगर आप लोग दो टॉप का सेटअप बनाते हैं तो फिर आप लोग उस टाइप का भी प्राइस कैलकुलेट कर लीजिएगा। अब हम बात कर लेते हैं कि इस वाले सेटअप में हमें कौन सा मॉडल का बेस लेना चाहिए, कितने वाटेज का बेस लेना चाहिए। तो कि सर मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि अगर आप लोग नया नया बिजनेस स्टार्ट कर रहे हैं साउंड सिस्टम का, तो मैक्सिमम अगर आप लोग डुअल बेस ले रहे हैं तो 2000 वाटेज का लीजिए, या सिंगल बेस ले रहे हैं तो आप लोग हज़ार या पंद्रह सौ वाटेज तक का ले सकते हैं, कोई दिक्कत होने वाला नहीं है। तो इस वाले सेटअप में जो मैं आप लोगों को बेस रिकमेंड करने वाला हूँ यह है Ahuja का पी एस सबवूफर सिस्टम, जिसका मॉडल नंबर एस डब्ल्यू एक्स इक्कीस सौ देखने को मिल जाएगा, जो कि Ahuja का काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर मॉडल का ये बेस है, जिसका पावर आप लोगों को 2000 वाटेज आरएमएस पावर में देखने को मिल जाएगा और 4000 वाटेज इसका प्रोग्रामिंग पावर होता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा हैवी बजेगा और काफ़ी लॉन्ग दूर तक इसका आप लोगों को पंच वाइब्रेशन सुनने को मिल जाएगा। इसका जो फ्रीक्वेंसी रिस्पॉन्स है आप लोगों को 36 से 200 हर्ट्ज तक देखने को मिल जाएगा। इसके अंदर 18 इंची के दो स्पीकर देखने को मिल जाएगा हजार हजार वाटेज के, जिसका वॉइस कॉइल पाँच इंची इन साइड और आउटसाइड कॉपर वाइंडिंग में देखने को मिलेगा। इसका जो एस पी एल है 102 डेसिबल देखने को मिलेगा, जो कि प्रेशर काफ़ी अच्छा निकाल कर दे देगा। साथ ही सर इसका जो इंपिडेंस है फोरम पे काम करेगा, क्योंकि ये भी डुअल बेस है, यानी इसके अंदर भी दो स्पीकर है एट एट ओम इंपिडेंस के, तो फोरम हो ही जाएगा पैरेलल कनेक्शन के माध्यम से। बात करेंगे इसके वेट के बारे में तो गाइस इसका जो वेट है निन्यानवे के जी देखने को मिल जाएगा। तो आप लोग समझ सकते हैं कि इसका वेट कितना ज़्यादा पावरफुल है ये बेस, की इसका हेवी बेस आप लोगों को देखने को मिलेगा और इसका वेट जो है निन्यानवे के जी देखने को मिल जाएगा। बात करेंगे इसके प्राइस के बारे में तो इसका जो प्राइस है मार्केट में चौवन हज़ार से पचपन हज़ार के बीच में देखने को मिल जाएगा, जो कि इतने प्राइस रेंज में आप लोग Ahuja का ये वाला बेस ले पाएंगे, कोई दिक्कत होने वाला नहीं है। तो इस टाइप के हम दो बेस इस वाले सेटअप में यूज़ करने वाले हैं, तो आप लोग प्राइस कैलकुलेट करिएगा। अब हम बात कर लेते हैं कि इस टाइप के चार टॉप और दो बेस को चलाने के लिए पावरफुल एम्पलीफायर भी चाहिए। काफ़ी सारे लोग यहीं पे गलती करते हैं, तो पावरफुल टॉप तो ले लेते हैं, लेकिन जो वाटेज का एम्पलीफायर लेते हैं काफ़ी ज़्यादा कम और सही से मैचिंग नहीं करा पाते हैं, जिनकी वजह से उनका सेटअप काफ़ी ज़्यादा ख़राब होता है, एम्पलीफायर हीट भी होता है और अच्छा साउंड क्वालिटी भी प्रोड्यूस नहीं कर पाता है। तो वैसे टॉप के हिसाब से हमें एम्पलीफायर भी लेना पड़ता है। तो मैं यहाँ पर आप लोगों को इस टाइप की चार टॉप चलाने के लिए रिकमेंड करूंगा कि आप लोग Ahuja का डुअल चैनल का पावर एम्पलीफायर यूज कीजिए, जिसका मॉडल नंबर एल एक्स पैंतालीस सौ देखने को मिल जाएगा, जो कि ये पैंतालीस सौ वाटेज का एम्पलीफायर है, जो कि इसका पावर एट ओम पे पावर चैनल पे एक हज़ार वाटेज देखने को मिल जाएगा। और साथ ही सर इसके फोर ओम पे पावर चैनल पे आप लोगों को 1550 वाटेज देखने को मिल जाएगा और इसे टू ओम पे पावर चैनल पे 2250 वाटेज ये एम्पलीफायर निकाल कर दे देता है, जो कि काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। इसका जो डंपिंग फैक्टर है 500 देखने को मिल जाएगा और भी सर इसका जो वेट है आप लोगों को देखने को मिल जाएगा छत्तीस के जी पाँच सौ ग्राम, जो कि ये काफ़ी पावरफुल एम्पलीफायर है Ahuja का। बात करेंगे इसके प्राइस के बारे में तो इसका जो प्राइस है पचास हज़ार से बावन हज़ार के बीच में देखने को मिलेगा, जो कि इतने प्राइस रेंज में आप लोग कहीं पे भी किसी भी मार्केट में आप लोग ले पाएंगे, कोई दिक्कत होने वाला नहीं है। अब हम बात कर लेते हैं कि जो मेरा बेस है 2000 वाटेज का, उसको चलाने के लिए पावरफुल एम्पलीफायर चाहिए। अगर आप लोग वाटेज सही से ले लेते हैं तो फिर वैसा एम्पलीफायर नहीं ले पाते हैं जो कि बेस चलाने के लिए अलग एम्पलीफायर होता है। जिस एम्पलीफायर में डंपिंग फैक्टर ज़्यादा होता है उससे बेस चलाने के लिए एम्पलीफायर माना जाता है। तो आप लोग काफ़ी सारे लोग यही गलती करते हैं कि कोई भी एम्पलीफायर चूज़ कर पाते हैं बेस चलाने के लिए जो कि अच्छा पंच और अच्छा मूविंग वाला वाइब्रेशन नहीं दे पाता है। तो आप लोग ध्यान रखिएगा कि वैसा एम्पलीफायर लीजिए बेस चलाने के लिए जिसमें डंपिंग फैक्टर 800 या 1000 देखने को मिले। तो, तो सर Ahuja एक ऐसा एम्पलीफायर लॉन्च किया है जो कि प्रॉपर बेस चलाने के लिए है, जो कि मैं आप लोगों को रिकमेंड वही वाला एम्पलीफायर करूंगा जिसका model number X D A seven double zero two देखने को मिलेगा, जो कि एम्पलीफायर काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है। अगर हम बात कर लेंगे इसके पावर के बारे में तो ये जो एम्पलीफायर है एट ओम पे तेरह सौ पचास वाटेज दे रहा है, तो इस पर आप लोग तेरह सौ पचास वाटेज का सिंगल सिंगल बेस चला सकते हैं। अगर इसके फोरम के पावर के बारे में बात करेंगे तो चौबीस सौ वाटेज पर चैनल पे देगा। तो मेरा जो बेस है दो हज़ार वाटेज का है, फोरम पे अगर हम चलाते हैं तो काफ़ी ज़्यादा हेवी बजाएगा। चार सौ वाटेज एक्स्ट्रा है तो काफ़ी ज़्यादा अच्छा पंच और वाइब्रेशन दोनों चीज़ निकल कर आ जाएगा। इसका जो डंपिंग फैक्टर है एक हज़ार एक क्लास डी का एम्पलीफायर है, तो इसका वेट भी काफ़ी ज़्यादा कम है, जो कि इसका वेट मात्र केवल आप लोगों को बाईस के जी सौ ग्राम के वजन में देखने को मिल जाएगा, जो कि काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट वाला एम्पलीफायर हो जाता है, क्योंकि ये क्लास डी का न्यू टेक्नोलॉजी का एम्पलीफायर होता है। क्लास डी का एम्पलीफायर काफ़ी ज़्यादा लाइट वेट होता ही है। अगर हम बात करेंगे इसके प्राइस के बारे में तो इसका जो प्राइस है मार्केट में यही आप लोगों को पचपन हज़ार से साठ हज़ार के बीच में अराउंड देखने को मिल जाएगा, जो कि इतने प्राइस रेंज में आप लोग कहीं पे भी किसी भी मार्केट में X D A seven double zero two वाला मॉडल एम्पलीफायर ले पाएंगे, कोई दिक्कत होने वाला नहीं है। अब हम बात कर लेते हैं कि इस टाइप के सेटअप को तो चलाने के लिए सारा कुछ हमने ले लिया, लेकिन सेटअप को अच्छा क्वालिटी ऑडियो मिक्स करने के लिए एक बेस्ट क्वालिटी का ऑडियो मिक्सर भी लेना जरूरी होता है, तभी हमारा जो सेटअप है बेस्ट बजेगा। सारा कुछ सामान आप लोग ले लीजिएगा हैवी, और मिक्सर आप लोग कमज़ोर ले लेते हैं तो फिर भी सर आप लोगों को सेटअप में वैसा क्वालिटी नहीं मिलेगा। तो मैं आप लोगों को रिकमेंड करूंगा कि आप लोग Ahuja का ही P A audio mixer use कीजिए, इसका model number F M X एक सौ साठ डी पी देखने को मिल जाएगा, जो कि इसके अंदर सारा फैसिलिटी मिल जाता है। छः चैनल का मिक्सर है, डिजिटल मीडिया प्लेयर का भी इसके अंदर ऑप्शन मिल जाता है, जो कि इजीली पाँच हज़ार से आप लोगों को पचपन सौ के बीच में देखने को मिल जाएगा। इसका लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप लोग ऑनलाइन भी बाई कर पाइएगा। तो गाइस सर यहाँ पर हमारा जो सेटअप है पूरा कंप्लीट हो गया। अब हम बात कर लेते हैं कि इसको कनेक्शन और कैसे हम इसे ऑपरेट करेंगे, जो कि काफ़ी सारे भाई लोग यहीं पे गलती करते हैं। तो कनेक्शन काफ़ी ज़्यादा ईजी है, अगर आप लोग गौर से समझिएगा तो इजीली आप लोगों को समझ में आ जाएगा। सबसे पहले हम टॉप का कनेक्शन जानेंगे। तो गाइस सर यहाँ पर जो मेरा टॉप हो रहा है हज़ार वाटेज का है और इस टाइप के हम चार टॉप लिए हैं और जो कि इसका इंपिडेंस फोर ओम है। तो गाइस सर जब हम एक साइड में दो टॉप को पैरेलल में कनेक्शन करेंगे तो इजीली फोर ओम से हो जाएगा टू ओम और इसका जो वाटेज बनेगा हज़ार हज़ार दो हज़ार वाटेज बन जाएगा। यहाँ पर जो मेरा एम्पलीफायर है टू ओम पे पर चैनल पे बाईस सौ पचास वाटेज दे रहा है एक चैनल पे। तो गाइस सर एक चैनल पे जब हम दो टॉप लगाएंगे तो इजीली दो हज़ार वाटेज का लोड हो जाएगा और अढ़ाई सौ वाटेज एक्स्ट्रा दे रहा है तो टू ओम पे किसी भी एम्पलीफायर पे दो सौ, अढ़ाई सौ, तीन सौ वाटेज हेडरूम ज़्यादा ही होना चाहिए, तभी आप लोगों का जो स्पीकर रहेगा काफ़ी अच्छा प्रेशर निकाल कर देगा। तो इस साइड भी आप लोग इसी टाइप से कनेक्शन करके दो टॉप लगा सकते हैं, यानी इस वाले एम्पलीफायर पे हज़ार हज़ार वाटेज के चार टॉप चला पाएंगे। अगर आपके पास पास पहले से ग्यारह सौ वाटेज का भी टॉप है तो इस टाइप के चार टॉप चला पाएंगे, कोई दिक्कत होने वाला नहीं है। अब हम बात करेंगे बेस के कनेक्शन के बारे में, तो इसका भी कनेक्शन काफ़ी ज़्यादा सिंपल सा है। यहाँ पर जो मेरा एम्पलीफायर है X T A seven double zero two, ये जो है फोर ओम पे चौबीस सौ वाटेज दे रहा है। और सर हम जो बेस लिए हैं दो हज़ार वाटेज का है, जिसका इंपिडेंस फोर ओम है, तो फोर ओम पे जब हम एक चैनल पे एक डुअल बेस को लगाएंगे दो हज़ार वाटेज का लोड डालेंगे और चार सौ वाटेज हेडरूम ज़्यादा रहेगा तो पंच और वाइब्रेशन काफ़ी ज़्यादा मिलेगा। क्योंकि काफ़ी सारे लोग सोचते हैं कि चार सौ और तीन सौ वाटेज ज़्यादा रहेगा तो बेस जल जाएगा, ऐसा नहीं होता है। बेस काफ़ी ज़्यादा हैवी होता है। अगर आप लोग सही से ओम मैचिंग कर देंगे तो आप लोगों का स्पीकर कभी भी नहीं जलेगा। वाटेज दो सौ तीन सौ ज़्यादा होने से कभी भी स्पीकर नहीं जलता और भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा प्रेशर निकाल कर देता है। तो इस टाइप से आप लोग एक चैनल पे एक डुअल बेस और दूसरे चैनल पे दूसरा वाला डुअल बेस इजीली लगा पाएंगे। फोर ओम पे दो हज़ार वाटेज का लोड डालिएगा और फोर ओम पे चौबीस सौ वाटेज दे, दे रहा है एम्पलीफायर, तो चार सौ वाटेज हेडरूम ज़्यादा है, तो आप लोग इस टाइप से चौबीसों घंटा बजिएगा तो एम्पलीफायर भी नहीं हीट होगा और स्पीकर भी नहीं जलेगा और आप लोग का जो सेटअप रहेगा काफ़ी ज़्यादा धांसू और फाड़ू बजेगा। तो इस टाइप से आप लोग कनेक्शन कर पाएंगे। और गई सर इतना आप लोग पैसा लगाकर इस टाइप के सेटअप को लेकर आप लोग इजीली महीने का अगर मान के चलिए कि पंद्रह से दस बुकिंग भी पकड़ते हैं कहीं पे भी किसी भी प्रोग्राम में, तो इजीली आप लोगों को मोटा मोटी पचास से साठ हज़ार रुपया इजीली आप लोग कमा पाएंगे, कोई दिक्कत होने वाला नहीं है। तो कि सर I hope कि आप लोगों को ये वाला वीडियो काफ़ी ज़्यादा पसंद आया होगा, क्योंकि सर इस वीडियो में मैं आप लोगों को Ahuja का चार टॉप और दो डबल बेस का सेटअप के साथ में सारा कुछ जानकारी दिया कि कैसे आप लोग सेटअप को लेंगे, कैसे कनेक्शन करेंगे, कैसे आप लोग पैसा कमाई पाएंगे, सारा कुछ जानकारी मिला। तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर भी कीजिएगा। चैनल पर अगर आप लोग पहली बार आए तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे भी क्लिक कर लीजिएगा। तो चलिए फ्रेंड मिलते हैं किसी नए इंटरेस्टिंग नए टॉपिक नए वीडियो के साथ में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।